कछुआ और खरगोश की कहानी। एक घने जंगल में एक बार कछुआ और खरगोश रहते थे। खरगोश बहुत तेज दौड़ता था और उसे अपनी गति पर बहुत गर्व था। वह अक्सर कछुए का मजाक उड़ाता और कहता, तुम बहुत धीमे हो। अगर हम दौड़ लगाएं तो मैं तुम्हें आसानी से हरा सकता हूँ। कछुआ शांत स्वभाव का था, लेकिन एक दिन उसने खरगोश की चुनौती स्वीकार कर ली। कछुआ ने कहा, चलिए एक दौड़ लगाते हैं और देखते हैं कौन जीतता है। खरगोश ने यह सुनकर हंसते हुए कहा, तुमसे दौड़ में जीतना तो मेरे लिए बहुत आसान होगा। दौड़ शुरू हुई। खरगोश बिजली की तरह दौड़ा और जल्द ही कछुए से काफी आगे निकल गया। लेकिन कुछ दूर जाकर उसने सोचा, कछुआ तो बहुत पीछे है, मुझे आराम करना चाहिए। यह सोचकर खरगोश एक पेड़ के नीचे आराम करने लगा और जल्द ही सो गया। कछुआ धीरे धीरे मगर लगातार अपनी राह पर चलता रहा। उसने बिना रुके और बिना थके अपनी चाल बनाए रखी। कुछ समय बाद वह उस जगह पर पहुंच गया जहां खरगोश सो रहा था। कछुआ उसे बिना जगाए चुपचाप आगे बढ़ता गया। जब खरगोश जागा, उसने देखा कि कछुआ अब दौड़ खत्म करने के करीब था। वह घबराया और पूरी ताकत से दौड़ा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। कछुआ धीरे धीरे चलकर रेखा पार कर चुका था और दौड़ जीत चुका था। कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि धीरे और स्थिर चलने वाले लोग भी लगातार मेहनत करके जीत हासिल कर सकते हैं, जबकि अहंकार और आलस्य से हार हो सकती है।